ਨੀ nalo sohna koi
दोस्तों, अभी जो प्रीव्यू में आपने वीडियो देखा है, ये वीडियो इंस्टाग्राम पर काफ़ी ज़्यादा वायरल है। अगर इस साउंड पर आप भी अपना एक ऐसा ही रील वीडियो चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में हम इसी की एडिटिंग आपको सिखाने वाले हैं। दोस्तों, एक दो दिन से मुझे कोल्ड हुआ है, जिसकी वजह से मैं ठीक से नहीं बोल पा रही हूँ। तो अगर आपको वॉइस की वजह से कोई दिक्कत आती है तो इसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिएगा। अच्छे से वीडियो को देखें, ठीक से समझें, वीडियो को स्टेप बाय स्टेप आप एडिट करें, बहुत ही परफेक्ट आपका वीडियो बनने वाला है। सो दोस्तों, वीडियो में एंड तक बने रहें एंड अपना फीडबैक ज़रूर दें एंड में कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था या नहीं। सो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो को बनाएंगे हम capcut एप्लीकेशन में और capcut को यूज़ करने से पहले आपको क्या करना है, वीपीएन कनेक्ट कर लेना है। टर्बो वीपीएन मैंने कनेक्ट करा हुआ है, ये आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं। और आपको, अ, प्ले स्टोर पर इजीली बहुत सारे वीपीएन्स मिल जाते हैं, आप कोई भी इंस्टॉल करके कनेक्ट कर सकते हैं। बट अगर आपको टर्बो करना है तो टर्बो भी आप करें, अच्छा वीपीएन है काफ़ी। आप टर्बो वीपीएन इंस्टॉल कर लें, कनेक्ट कर लें। आफ्टर that आपको capcut ओपन करना है। ओके, ये आप जानते होंगे capcut तभी ठीक से वर्क करता है जब वीपीएन कनेक्ट होता है। अब गाइस आपको क्या करना है, इसको ओपन करेंगे capcut को, न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। ओके, एंड अपनी फ़ोन लाइब्रेरी में पहुंच जाते हैं। यहाँ से गाइस आपको एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है अपना अच्छा सा। एग्जाम्पल के लिए मैं ये वाला फ़ोटो सेलेक्ट कर लेती हूँ एंड यहाँ नीचे राइट हैंड कॉर्नर से ऐड कर लेना है आपको। ओके, आ जाते हैं अपने एडिटर के अंदर। सबसे पहले गाइस आपको क्या करना है, राइट हैंड की तरफ स्वाइप करना है। लास्ट थर्ड ऑप्शन फॉर्मेट का मिलता है आपको। फर्स्ट जो रेशियो है 9.16 ये यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। फ़ोटो को देख लें और एडजस्ट कर लें अगर सही से स्क्रीन पर एडजस्ट नहीं है तो। एंड में गाइस capcut का आपको वाटरमार्क मिलेगा, इसको डिलीट कर लेना है। ओके, अब गाइस यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या करना है, म्यूज़िक ऐड कर लेना है। म्यूज़िक वीडियो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा एंड टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, आपको डिस्क्रिप्शन से लिंक ओपन करना है, डायरेक्टली आप उस वीडियो पर पहुंच जाएंगे, डाउनलोड कर लीजिएगा। जब डाउनलोड हो जाता है आफ्टर that आपको इस फोटो के नीचे ऐड ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा। ओके, ऐड ऑडियो के ऊपर क्लिक करेंगे। नाउ गाइस थर्ड ऑप्शन मिलता है एक्सट्रैक्टेड का, इसके ऊपर आप क्लिक कर लें एंड अपनी फ़ोन लाइब्रेरी से वो वीडियो सेलेक्ट कर लें जो मैंने आपसे कहा कि टेलीग्राम से आपको डाउनलोड करना है। ओके, यहाँ से गाइस इंपोर्ट साउंड ओनली कर लें क्योंकि हमें केवल साउंड चाहिए। ओके, तो आपको कर लेना है। यहाँ पर हमारा जो साउंड है ऐड हो जाता है। ओके, अब दोस्तों आपको क्या करना है, जितना हमारा म्यूज़िक है उतना ही अपना फ़ोटो इंक्रीज़ कर लें। हमारा म्यूज़िक यहाँ तक है तो यहाँ तक हमें करना है। अब इस फ़ोटो को हमें टू पार्ट में डिवाइड करना है और डिवाइड करने के लिए हमें पहले बीट मार्क ऐड करना होगा म्यूज़िक में कि हमें पर्टिकुलर कहाँ से उसको डिवाइड करना है, ओके। तो इसके लिए सबसे आसान तरीका है म्यूज़िक के ऊपर आपको क्लिक करना है, म्यूज़िक टाइमलाइन के ऊपर। यहाँ फोर्थ ऑप्शन मिलता है मैच कट का, आपको मैच कट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको साउंड सुन लेना है, सिर्फ एक बीट आएगी, आपको पता है बीट कहाँ पर आई है, आप म्यूज़िक सुनेंगे आप अपने आप समझ जाएंगे बीट कहाँ पर आएगी। तो आपको केवल एक ही मार्क करना है, ओके। यहाँ पर म्यूज़िक मैं आपको सुना नहीं सकती, अदरवाइज़ मैं आपको बता देती कि कहाँ पे आपको मार्क करना है, लेकिन फिर भी आप समझ जाएंगे, काफ़ी आसान है। यहाँ पर फर्स्ट अप जो आता है वहीं पर आपको बीट को ऐड कर लेना है इस तरीके से, ओके। उसके बाद कुछ भी नहीं है, केवल आपको एक ही कट करना है। एंड अगर आपकी बीट गलत भी लग जाती है तो यहाँ पर मार्क को आपको टच करना है, डिलीट बीट का ऑप्शन मिलता है, डिलीट कर लें और नेक्स्ट टाइम आप प्ले करें म्यूज़िक, उसके बाद मार्क कर लें। सिंपल। आप गाइस नीचे राइट हैंड कॉर्नर से डन कर लेना है, ओके। डन करेंगे, जहाँ पर मार्क किया है उतना ही हमें यहाँ से फ़ोटो के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर हमने मार्क किया, यहीं पर आना है, फ़ोटो के ऊपर क्लिक करें। यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन मिलता है स्प्लिट का, स्प्लिट कर लें, टू पार्ट में डिवाइड हो गया फ़ोटो। अब गाइस हमें क्या करना है, यहाँ से बैक कर लेना है। बैक करेंगे, सबसे पहले हमें blur effect apply करना है फ़ोटो के ऊपर, जैसा कि आप जानते हैं वायरल रील में आपने देखा होगा। अब गाइस यहाँ थर्ड ऑप्शन मिलता है आपको इफेक्ट्स का, इफेक्ट्स के ऊपर क्लिक करें। फर्स्ट ऑप्शन वीडियो इफेक्ट्स के ऊपर आपको जाना है, क्लिक करना है, ओके। यहाँ trending में आपको एक हेलो blur नेम से इफेक्ट मिलेगा, उसको आपको अप्लाई कर लेना है। गाइस बता देती हूँ आपको बाय नेम याद रखना है, हेलो blur. हेलो blur भी कर सकते हैं। यहाँ पर डायमंड जूम दो मिलते हैं, दोनों एक साथ, एक साथ नहीं मिलेंगे, हो सकता है आपको अलग-अलग जगह पे मिले, दोनों में से कोई भी अप्लाई कर सकते हैं। बट अभी जो मैं बता रही हूँ हेलो blur करें तो ठीक है, हेलो blur कर लें। और एक चीज़ और क्लियर कर दूँ, ज़रूरी नहीं है कि ये वहीं पर मिले जहाँ पर आप यहाँ स्क्रीन पर देख रहे हैं। हो सकता है कि आपके फ़ोन में बेसिक में मिले या trending में मिले या कहीं और जगह मिले, इसीलिए कह रही हूँ कि बाय नेम आपको याद रखना है, हेलो blur effect आपको अप्लाई करना है, ओके। अब दोस्तों यहाँ से मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेती हूँ। आपको एडजस्ट के ऊपर क्लिक करना है, उसी इफेक्ट के ऊपर एडजस्ट करना है, यहाँ से एडजस्ट कर लें। स्पीड गाइज इसकी फुल कर सकते हैं। आ, यहाँ पर इंटेंसिटी और स्पीड, इससे हमें क्या करना है, जो आपने प्रीव्यू वीडियो में नोटिस करा होगा, स्पीड का मतलब है कि धीरे धीरे blur का नॉर्मल में आना, ओके। तो आप उसकी स्पीड कितना चाहते हैं, यानी कि नॉर्मल आप चाहते हैं कि जल्दी जल्दी से नॉर्मल में आए या फिर धीरे धीरे से नॉर्मल में आए।
तो आपको कैसा अच्छा लगता है, तो उसके अकॉर्डिंग मुझे चाहिए कि धीरे धीरे नॉर्मल में आए, तो मैं स्पीड इसके फुल कर लेती हूँ। इंटेंसिटी कितनी चाहिए, यानी कि इंटेंसिटी में आ जाता है आपका कि blur effect एकदम से नॉर्मल में कब आना चाहिए, तो उसके लिए इंटेंसिटी मैं कर लेती हूँ यहाँ पर फाइव जीरो, ओके। एंड इस तरीके से आप देख लीजिएगा, क्योंकि हमें यहाँ पर म्यूज़िक के अकॉर्डिंग देखना है कि इंटेंसिटी कितनी होनी चाहिए, स्पीड कितनी होनी चाहिए, ओके। तो म्यूज़िक मैंने सुना था एंड उसके अकॉर्डिंग मैंने देखा कि फिफ्टी में सही है और स्पीड फुल ठीक है, ओके। यहाँ से राइट हैंड कॉर्नर से आपको डन कर लेना है। इस तरीके से हमारा जो इफेक्ट अप्लाई हो जाता है। तो ये नहीं देखना कि ये जो हेलो ब्लर की टाइमलाइन है ये नेक्स्ट पार्ट में भी आ चुकी है तो ब्लर यहाँ पे भी होगा, नहीं। हमने जितनी इंटेंसिटी एंड स्पीड रखी है उसके अकॉर्डिंग ही blur effect apply होता है, ओके। तो ये आपको सोचना नहीं है और बहुत ही परफेक्ट आपका वीडियो बनता है। ये हो गया फर्स्ट पार्ट में हमारा blur effect आ जाता है। सेकंड में आप देख सकते हैं हमारा जो वीडियो है नॉर्मल हो चुका है। यहाँ से मैं दिखाती हूँ, फर्स्ट पार्ट ये ब्लरी हो चुका है, ओके। अब धीरे धीरे ये ओपन हो रहा है और यहाँ पर ये अपने नॉर्मल लुक में आ जाती है फ़ोटो सेकंड पार्ट में, ओके। अब गाइज हमें यहाँ पर एनिमेशन अप्लाई करना है सेकंड पार्ट में और इसके लिए आपको सेकंड पार्ट के ऊपर क्लिक करना है एंड ऑप्शन मिलता है एनिमेशन का, नीचे एनिमेशन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से गाइज इन एनिमेशन आपको सेलेक्ट करना है। ध्यान रहे आपका वीपीएन कनेक्टेड होना चाहिए, अगर आप कनेक्ट नहीं करेंगे तो आपके जो एनिमेशंस हैं या इफ़ेक्ट्स हैं वर्क नहीं करते, इसीलिए वीपीएन कनेक्ट किया जाता है, ओके। यहाँ से राइट हैंड की तरफ स्वाइप करना है और आपको रॉक वर्टिकल ऑप्शन मिलता है, रॉक वर्टिकल के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ से गाइस इसकी ड्यूरेशन आपको 0.5 सेकेंड रखनी है। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे जो 0.5 सेकेंड है बाय डिफ़ॉल्ट सेट है, तो आप कर लें। अगर आपकी जो ड्यूरेशन है कुछ और आती है तो आपको 0.5 सेकेंड ड्यूरेशन रखनी है एंड नीचे राइट हैंड कॉर्नर से डन कर लेना है। और अभी जो हमारा वीडियो है बहुत ही सुंदर बनता है, बहुत ही अमेजिंग है। यहाँ पर मैंने अपने फ़ोटो को इस तरीके से इसको एडजस्ट नहीं करा था, तो एक बार एडजस्ट कर लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि स्टार्टिंग में ही आपको अपने फ़ोटो को एडजस्ट कर लेना है, तो आप इस तरह से कर सकते हैं, ओके। अब दोस्तों इस वीडियो को हम अपनी फ़ोन गैलरी में सेव कर सकते हैं। सेव करने के बाद मैं आपको फ़ोन गैलरी में लेकर जाऊंगी एंड इस वीडियो को प्ले करके दिखाऊंगी कि वीडियो हमारा कैसा बना है, ओके। तो यहाँ से गाइस वीडियो को सेव करने के लिए आपको टॉप राइट कॉर्नर से फॉरवर्ड करना है, ओके। एंड ऊपर राइट हैंड कॉर्नर से डन कर लेना है। इस तरह से वीडियो कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ से एग्जिट कर लेते हैं एंड अपनी फ़ोन गैलरी में आपको लेकर जाती हूँ, दिखाती हूँ कि वीडियो हमारा कैसा बना है, ओके।
ਨੀ ਮੈਂ
तो आपने देखा होगा कि बिल्कुल वैसा ही हमारा वीडियो बना है और स्टेप बाय स्टेप अगर आप ऐसा ही करेंगे जैसा कि मैंने आपको वीडियो में समझाया है तो बहुत ही बढ़िया आपका वीडियो बनता है। तो दोस्तों कैसा लगा है आपको ये वीडियो? आ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह की वायरल रील से रिलेटेड ट्यूटोरियल्स आपको मिलते रहे मेरे चैनल के थ्रू तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। Till then bye bye and take care.